वैष्णोवी हेल्दी फूड में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज गिलोय और बथुआ का जूस बनाएंगे जो पीलिया में बहुत लाभकारी होता है। जिनको पीलिया की शिकायत है वो इस जूस को पी सकते हैं। ये ताज़ा हरा गिलोय का डंठल है और बथुआ है, दोनों को मैं अच्छे तरीके से धो ली हूँ। इस तरीके से इसका बेल होता है। आप गमले में लगा दें, किसी पेड़ पे चढ़ा दें, ये चढ़ जाता है और बहुत आसानी से हो जाता है। जैसे करेले और लौकी का बेल होता है उसी तरीके से इसका बेल होता है, लेकिन इसका पत्ता सर्दियों में गिर जाता है। बहुत सॉफ्ट होता है। इसका टुकड़ा मैं छोटा कर ले रही हूँ। गिलोय में काफ़ी मात्रा में पौष्टिक तत्व पाया जाता है। कॉपर, आयरन, जिंक, कैल्शियम अधिक मात्रा में पाया जाता है और इसमें एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इन्फ्लामेटरी गुण भी होते हैं। इसी वजह से बुखार, पीलिया, गठिया, डायबिटीज और कब्ज में फ़ायदा करता है। मैं बथुआ भी ले ली हूँ, दोनों का मात्रा बराबर है। हम इसे उबालेंगे। आप जितना गिलोय लें उतना ही बथुआ ले लें। 200 एम एल पानी डाल दे रही हूँ। इसे मैं जलाकर आधा करूँगी। 100 एम एल पानी रह जाएगा तो गैस ऑफ कर दूँगी। मैं एक गिलास पानी ली थी, जलाकर आधा कर रही हूँ। इस तरीके से इसे बीच-बीच में चलाते जाएं। गिलोय का ताज़ा डंठल है, हरा है, इसलिए इसका जूस भी हरा बनेगा। और पीलिया की बीमारी में आप हरा डंठल ही यूज करें गिलोय का। आपको पत्ता मिल जाए तो ज़्यादा अच्छा है, उसको पीस कर पी सकते हैं। इसे हम पीसेंगे, थोड़ा ठंडा करके तब पीसें। छान ले रही हूँ मैं इसको। इसका पत्ता पीलिया में बहुत फ़ायदा करता है और ताज़ा डंठल भी फ़ायदा करता है गिलोय का। गिलोय के जूस का कोई तोड़ ही नहीं है, बहुत बड़ी बड़ी बीमारियों को ये ठीक करता है। मैं बथुआ का भी पेस्ट बना ले रही हूँ जूस, थोड़ा पानी डालकर। बथुए में अमीनो एसिड प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। थोड़ा पानी डालकर मैं इसको पीस ले रही हूँ। फाइबर होता है इसमें, पाचन तंत्र ठीक रखता है बथुआ। बथुए में विटामिन ए और कैल्शियम पाया जाता है। इसे छान लें ताकि इसका जो मोटा मोटा टुकड़ा है निकल जाए। इसे भी मैं थोड़ा पकाऊंगी, बस एक उबाल आ जाए इतना ही इसे पकाऊंगी, ज़्यादा नहीं पकाना है। बथुआ काफ़ी बीमारियों में फ़ायदा करता है। दोनों को मात्रा ऐसे बराबर है, गिलास में देखें आधा आधा है दोनों को मैं एक ही गिलास में पलट ले रही हूँ।
ये दोनों ताज़ा फ्रेश हैं, इसलिए पीलिया में बहुत ज़बरदस्त फ़ायदा करते हैं। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। इसमें मैं आधा नींबू का जूस निचोड़ कर डालूँगी। नींबू में काफ़ी मात्रा में विटामिन सी और बी पाया जाता है। इसमें प्रोटीन भी होता है, हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। इसमें मैं सेंधा नमक डाल रही हूँ। आप बिना नमक के पीना चाहते हैं तो बिना नमक डाले ही पी सकते हैं, या अपने स्वाद अनुसार नमक डालें। मैं मिला ले रही हूँ। लीवर से जुड़ी कोई भी प्रॉब्लम हो, बहुत आसानी से ये जूस ठीक करेगा और इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। यदि आप पीलिया से ज़्यादा ही परेशान हो तो अपने डॉक्टर की सलाह लेना न भूलें और इस जूस को ज़रूर एक बार ट्राई करें। आपकी इम्यूनिटी बढ़ेगी इस जूस से। अगर यह वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली और मित्रों में शेयर करें। लाइक करना ना भूलें। हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। मैं आप सबसे अपील कर रही हूँ प्लीज़, और बेल आइकन बटन को ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि हमारी नई नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप सबको मिलते रहें। तो मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।